Hi friends, hello, welcome back to my channel Shri Mahakali daily updates. आज फ्रेंड्स आप लोगों के लिए मैं नया एक और डिश के साथ आई हूँ फ्रेंड्स। ये है Bandi friy. Bandi friy है ये कैटरस स्टाइल में कैसे बनाते हैं फ्रेंड्स। अपन शादी में जाते हैं वगैरह एक्सेट्रा एक्सेट्रा जो भी फंक्शन में जाते हैं तो कैटरस वाला बनाते हैं ना फ्रेंड्स, लेकिन उस स्टाइल का अपना को बनाने को नहीं आते, तो उस स्टाइल में कैसे बनाने का मैं आप लोगों के लिए आज सिखाऊंगी फ्रेंड्स। उससे पहले सबसे एक स्मॉल रिक्वेस्ट है फ्रेंड्स, प्लीज़ मेरा चैनल जो भी पहले बार देख रहे हैं फ्रेंड्स, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो, बाजू का बेल आइकन प्रेस करना भूलना मत फ्रेंड्स। अगर वो प्रेस किया तो फर्दर वीडियोस आप लोगों के लिए नोटिफिकेशन में आ जाएगा, तो मेरा वीडियो आप लोग सबसे पहले देख सकते हो, कमेंट कर सकते हो, शेयर कर सकते हो। Please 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 support my channel friends. See friends देखिए यहाँ पर कैटरा स्टाइल में Bandi friy कैसे बनाने का, सॉफ्टी सॉफ्टी crunchy crunchy बहुत टेस्टी है फ्रेंड्स। इसको चपाती, चपाती के साथ, राइस के साथ जैसे भी आप खा सकते हो, बहुत ही yummy yummy डिश है फ्रेंड्स। अगर चपाती रोल में भी बच्चे को देगा ना तो भी बहुत अच्छे से खाएगा फ्रेंड्स, कोई डाउट नहीं, बहुत टेस्टी है फ्रेंड्स। सी आप लोग ये यहाँ पर देख लीजिए फ्रेंड्स एक बार, यहाँ पर मैंने इसका इंट्रोड्यूस दे रहे हैं, कितनी अच्छी दिख रहे हैं ना फ्रेंड्स, आप लोगों के लिए दिखा रही हूँ, बहुत टेम्पटिंग हो रहे हैं ना फ्रेंड्स। चलो अभी प्रोसेस में चलते हैं। सी फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने दो स्पून का सिंगदाना लिया है फ्रेंड्स, दो स्पून का सिंगदाना लेके उस सिंगदाना को अच्छा से ड्राई रोस्ट किया हुआ है मैंने, जलाने का नहीं फ्रेंड्स, अच्छी तरीके से ड्राई रोस्ट करके लेना है। सी फ्रेंड्स कितना अच्छे से फ्राई हो रहा है अपना सिंगदाना, तो आप लोग भी अच्छी तरीके से ऐसे ही फ्राई करो। उसी के बाद फ्रेंड्स टू टेबल स्पून ऑफ चना की दाल लिया मैंने, ये चना दाल को भी अच्छा से फ्राई किया है फ्रेंड्स। सब ड्राई रोस्ट करने का है, अपने को ज़्यादा तेल नहीं लगता है, अपने को ज़्यादा टाइम नहीं, समय नहीं जाती है। फिर इसमें थोड़ा सा लहसुन का एक पूरा बड़ा पाकली मैंने ऐड किया है फ्रेंड्स, आप लोग भी ऐसे ही ऐड करो। और इसमें थोड़ा सा मॉइस्चराइज होता है, उस वजह से उसको अच्छी तरीके से मैंने थोड़ा सा ड्राई रोस्ट करके ले रही हूँ फ्रेंड्स। ये तो ऑप्शन है, आपकी इच्छा, अगर करना है तो कर सकते हैं, अदरवाइज नहीं करना है तो नहीं भी कर सकते हैं। सी फ्रेंड्स यहाँ पर रोस्ट करने के बाद फिर मैंने डिश आउट कर लिया। Then अभी मैं फ्राई कर रही हूँ टेन, कम से कम टेन टू फिफ्टीन तक लाल मिर्ची, जैसे आपको स्पाइसी चाहिए उस हिसाब से आप ले, ले लीजिए, क्योंकि ये स्पाइसी कम है इसलिए मैंने फिफ्टीन तक लिया है फ्रेंड्स। ये सब अपन मिक्सिंग बाउल में लेना है फ्रेंड्स, और थोड़ा सा जीरा भी ऐड करना है उसमें। फिर अच्छे से कच्चा पक्का ग्राइंड करके लेना है इसको, ज़्यादा फाइन पेस्ट नहीं करना है। उसके बाद अपना लहसुन और अपना जो भी इंग्रेडिएंट है लाल मिर्ची का फ्राई किया हुआ वो सब पेस्ट करके लेना है। फिर यहाँ पर एक पैन रख के पैन में थोड़ा सा राई जीरा ऐड करने का, राई जीरा के बाद बारीक चाप किया हुआ कांदा दो लिया था मैंने बड़ा वाला, उस कांदा को ऐड करो। फिर उसके बाद आप लोग कड़ी पत्ता को भी ऐड करके अच्छे तरीके से मिक्स करो। जैसे वो फ्राई हो जाता है तुरंत उसमें हल्द और नमक टेस्ट अनुसार ऐड कीजिए फ्रेंड्स। सी देखिए आपने ऑनियंस अच्छे से फ्राई हो रहा है, यहाँ पर कलरफुल दिख रहे हैं ना फ्रेंड्स। इसमें भिंडी की सब्जी कभी भी फ्राई बनाओ या शायद सब्जी बनाओ, कुछ भी बनाओ। सी फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने भिंडी ऐड करे। इसमें थोड़ा सा टेक्निक है फ्रेंड्स, जब कोई कोई कैसे क्या करते हैं फ्रेंड्स, भिंडी बनाने से पहले थोड़ा सा ऑयल डाल के उसको रोस्ट करके लेते हैं। वैसा करने से उनको लगता है उसमें जो भी चिपक पाना है वो सब निकल जाएगा ऐसा, लेकिन वैसा कभी नहीं करने का फ्रेंड्स। ये जो इसमें जो भी चिप चिपकू रहती है वो अपने बोन्स के लिए, लेडीज़ हो शायद जेंट्स हो, छोटा हो वाला बड़ा हो जो भी हो, ये चिपकू पदार्थ जो भी है अपन खाते हैं वो अपने हड्डियों के लिए बहुत अच्छा होता है फ्रेंड्स। और बहुत ही मीन्स क्या बोलते हैं, बहुत अच्छे से अपना हड्डियाँ मूव होने के लिए बहुत हेल्पफुल करते हैं। तो इसको अपन डिवाइड नहीं करना है, ये अपना खाना में इसको खाना है, ये जो चिपकू वाला चीज़ को उसको ड्राई नहीं करना है फ्रेंड्स। तो इसलिए इसको अच्छी तरीके से जब फ्राई करते हो ना फ्रेंड्स, प्लीज़ इसमें ढक्कन मत लगाइए। ढक्कन लगाने से वो चिपकू पाना इतना आ जाता है ना, देखने को भी बहुत गिल्टी फील होते हैं, बहुत गंदा लगता है। तो उस वजह से आपने देखा मैंने यहाँ पर बिल्कुल ढक्कन नहीं रख रहे। ढक्कन नहीं रखने से वो चिपकू पाना बिल्कुल आता नहीं। देखा फ्रेंड्स उसमें जैसे उसके पूरा धुआँ निकल रहे ना, वो धुआँ में उसका चिपकू पाना मीन्स ज़्यादा आने नहीं देते। तो कभी भी लीव्स करी और भिंडी और चिपकू पाना जो रहते हैं उस करी को जब भी आप लोग बनाते प्लीज़ प्लीज़ आप लोग उसी के ऊपर ढक्कन बिल्कुल नहीं रखना। और लीव्स करी में रखने से क्या होता है फ्रेंड्स, वो काला पड़ जाता है करी। सी फ्रेंड्स देखा यहाँ पर अपन तैयार, मैंने तैयार किया हुआ जो भी मसाला है ना फ्रेंड्स, वो थोड़ा थोड़ा डाल के मैं ऐड कर रहे। जितना मुझे स्वादिष्ट अनुसार लगेगा उतना ही मैं ऐड करूँगी, इसलिए मैं पहला थोड़ा थोड़ा डाल के ऐड कर रहे। वीडियो बहुत लेंथ हो रहा है ना फ्रेंड्स, इस वजह से मैंने फास्ट मोड पे रख दिया है। फिर भी आप लोगों को मैंने starting to ending perfect video दिखाऊंगी। देखा फ्रेंड्स यहाँ पर सब ऑनियन फ्राई किया, उसी के बाद अपना भिंडी डाल के थ्री टू फोर मिनट्स अच्छी तरीके से फ्राई करके लिया। उसी के बाद जो भी अपन तैयार किया हुआ मसाला उसमें ऐड किया है, बस तैयार, सिंपल। इस मसाला ऐड करने के बाद यहाँ पर मेन चीज़ होता है गैस स्लो फ्लेम में रख के टेन टू फिफ्टीन मिनट्स के अंदर तक ही अच्छी तरीके से फ्राई करके लेना है। देखा फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने हरा धनिया भी ऐड किया, और भी कलरफुल दिख रहे हैं ना हरा धनिया भी ऐड करने से, वाह। तो इस मसाला अगर हाई फ्लेम पे अगर अपन फ्राई करके लेगा तो वो जलने की चांसेस होता है, तो जला हुआ जैसे बास आता है तो टेस्टी नहीं लगेगा। तो स्लो फ्लेम पे रखने का, विदाउट ढक्कन रखने का, अच्छी तरीके से इसको फ्राई करते लेने का।
बहुत tasty tasty yummy yummy caterer style का भिंडी फ्राई रेडी हो चुका है अपना। तो आप लोग आप आप लोग इस मेरी डिश को आपका घर पे ट्राई करो, आपका बच्चे को, आपका घर वाले को, सबको खिलाओ। यम्मी यम्मी मज़ेदार का इस भिंडी फ्राई। सब लोग खुश हो जाएगा फ्रेंड्स। तो आप लोगों को कैसे लगा मेरे ये नया डिश, तो मुझे कमेंट करना भूलना मत फ्रेंड्स। बहुत अच्छा अच्छा रेसिपी मैं आप लोगों को प्रेजेंट करूँगी, आप लोग बहुत खुश हो जाएगा। और simple and easy recipes friends, इसको टाइम भी नहीं लगेगा। मसाला तैयार करने के लिए फाइव मिनट्स और सब्जी बनाने के लिए five to six minutes, ten minutes में मोस्टली आप लोगों का सब्जी रेडी हो जाएगा। तो आप लोग, आपका घर वाला सब खुश हो जाएगा। इस डिश को आप चपाती के साथ खाओ, राइस के साथ खाओ और शायद साइड डिश में ढाल रहेगा तो ढाल के साथ राइस में खाने में क्या मज़ा आएगा फ्रेंड्स, बहुत अच्छा टेस्टी है। तो बच्चे भी खुश हो जाएगा। ऐसे नए नए डिश आप लोगों का बच्चे के लिए बना के खिलाओ तो बच्चे भी खुश, आप लोग भी खुश, आपको भी बहुत सेटिस्फेक्शन मिलेगा कुछ नया डिश बना के खिलाए बच्चों को। तो जिनको मेरे चैनल पसंद आता है friends, please once again I am repeating, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो, बाजू का बेल आइकन प्रेस करना भूलना मत फ्रेंड्स। देखा फ्रेंड्स कैसे उसमें से धुआँ निकल रहा है, कितना गर्म है सब्जी, देख रहे हैं ना आप लोगों को दिखते हैं। तो सी फ्रेंड्स कितनी लवली दिख रहे हैं ना, वाह what a tempting या, बहुत अच्छी दिख रहे हैं भिंडी फ्राई। तो आप लोग भी आपका घर पे ट्राई करना भूलना मत फ्रेंड्स। ट्राई जो भी ट्राई करते हैं प्लीज़ मुझे तो मैं रिक्वेस्ट कर रही हूँ कमेंट करो प्लीज़, मुझे डायरेक्टली मत बोलना व्हाट्सअप में, शायद इंस्टा पे, उस पे मत बोलो प्लीज़। मेरे चैनल में जाके आप लोग प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करो। ब्रेमा सिस्टर स्पेशली आप ईच एंड एवरी वन आप ट्राई करते हो, please comment my channel. Thank you friends, bye.